नमस्कार फिंड्स वीजा डू एक्स्प्लोर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट हरीश बाली इस समय हम गया धाम में फाल्गू नदी किनारे खड़े हैं आज सुबह हम साड़े छे बजे यहां पर आ गए थे सबसे पहले हम यहां पर आकर विश्णुपत मंदिर अंदर जाके हमने भगवान विश्णु के चरण पादुगा के दर्शन करें मैं आपको कुछ इस थान की महांता की बारे में जानकारी देता हूं गयासूर नाम का एक राक्षस था जिसने भगवान विश्णु की तपस्या करी और उनसे एक वर ले लिया कि कोई भी मुझे स्पर्श करके स्वर्ग लोग जा सकता है और ऐसा कहते हैं कि ऐसा होने से सब लोग स्वर्ग लोग जाने लगे और यम लोग खाली हो गया ऐसी कथा है उसके बाद ब्रह्मा जी ने एक यग्य करने के लिए गयासूर का शरीर दान में मांगा तो गयासूर लेटा उसके उप गया सूर की चाती पे अपने पाऊं रखे और गया सूर का हिलता हुआ शरीर को शांत किया आम तोर पे यातरी गया धाम पिंडदान के लिए आते हैं और ये पिंडदान फालगू नदी किनारे ही किया जाता है जैसे अब याप सामने देख रहे हैं ये सब यातरी यहां बैठे हुए और पिंडदान करवा रहे हैं इस थान से जुड़ी हुए एक कथा और भी है ऐसा कहते हैं बगवान राम सीता माता और लक्षमन इस थान पे महराज दश्रत का पिंडदान करने के लिए आये थे बगवान राम और लक्षमन जब तक लकड़ बिना भगवान राम के यहां पर संपन कर दिया जब भगवान राम लक्षमन यहां फर लोटे तो उन्होंने एक त्रासा प्रमान मांगा तो Sagtleight bak Tito ने प्रमान के लिए नदी से पूछा बरे में अभई आप यहीं से तो जैसे फाल्गो नदी मेरे भाल्गु नदी ने मना कर दिया कि पिंददान नहीं हुआ थोड़ बताएं गे क्या हुआ था सिधा मान ने यहां पिर्दान करने के लिए आये थे तो विहांने कुछ नहीं था यहां रेता था था एक गंगा यह फल्गु नदी जो है सुखा पड़ा रहा थी तमने इसमें दूद घ्यू मत किधार चलती थी पहले ने इंका सिधा जी ने बालू करेत उठाके उसमें पास चार जनने यहां जुट बोल दिया अक्षे वटने यह सच बोला कि यहां पिंदान हुआ ब्राह्मन को क्या शराप पड़ा वो बोला कि आप कितुनों जजमाना को दे देंगे बाकिस्ण तुष्टी ने होगा आइसा अब जास के तैसे रहोगी गवा कि तुमें तुम चुर से आते हैं विकास कि यहां पर में जो पिंदान है ना उसकी मानता है और श्राथ के समय बहुत भीड होती है सुना हम सही है थैंक्स आपने थोड़ी में जानकारी दे दन्यवाद ठीक हम आपसे कुछ देरे में दुबारा मुलागात करता हूं ब्रेक्फास पॉंट प प्रभुजी रेस्टरांट तो यहां पर मैं अपने लिए ना उत्तपम लिया है और अवर्राल गया एक्सपीरियंस हमारा उतना ज्यादा इलाबरेट नहीं हो सका जितना हम किसी और जगा जाते हैं तो करते हैं क्योंकि ताइम हमारे पास वाक्य में आज बहुत कम है अब नाश्ता फिनिश करके यहां से पत्ना की ओर जा रहे हैं रास्ते में जो इंट्रस्टिंग जगा हमें दिखाई देगी हमां गाड़ी रोकेंगे और फिर अपन पत्ना पोँचके आपको जॉइन तुपारा करेंगे दनरू हमें 20-25 दुकाने जो लाई के लड़ू बेशती है और इस एरिया के लाई के लड़ू बहुत ज़्यादा फेमस है सामने देखिए लाई के लड़ू ट्रेंस पे पड़े हुए मैं काम करता हूं खाने से पहले न यहां पर देख लेता हूं यह लोग तयार कैसे कर र तो आप यह बेसिकली जो मावा है इसको चाशनी बोल रहे हो और इसमें लाई को मिला लिया लाई क्या हूआ अच्छा लाई लावा देख देखिए निज कर रहे हैं ना तो मिस्ट करने के बाद चोटा च्टा लोगया तो लाई का लड़ू तयार एक लोगू तो दो सब़ तो मोटा मोटा समझेंगे तो लाई का लड़ू तयार होने में धाई से तीन हिंटे का समय लगता है जिसमें दूद का उबालना भी हो जाता है और इस तरह का मिक्सिंग भी आजाता है इसकी लाई पितनी होती है अगर हम अपने साथ लेकर जाएंगे कितने दिन चलेगा एक सब्ता चलो हम वहाँ शॉप से लेकर इसको खाकर टेस्ट करते हैं तेस्ट बढ़िया है काने से मालूम चली जाता है कि मावा और लाईस में मिला हुआ है तेस्ट अच्छा लगा में को कल रात में मैंने शिर्यराम बंडार गया में खाया था वह एक लेवल अपता यह लाई दाना है जिसको इस्तबाल करके लाई का लड़ू तयार किया गया है पांच मिनट बाद हम यहां से चलेंगे और आपको पढ़ना महुंच कर जॉइन करेंगे तो बस हमारे मन में अक्छली था कि एक बार जाने से पहले आपसे दुबारा मुलाकात करेंगे मैं खुद चाहरा था तो जैसे कुछ तो चीजे हैं कि आपने देखा होगा तो एक बर बताईए आप कहां पर विजट कर पाए जब यहां पतना से चलेने तो हम डिर्क्ली राजगिर जा एह ते तो राजगीर जाने से पहले नालंदा गए नालंदा गए नालंदा रुइन्स देखने के लिए तो नालंदा रुइन्स में अच्छा क्वालिटी समय बिताया अल्मोस्ट हमें एक खंटे से उपर का सामय म तो यहां पर नहीं हमने 3-4th of a day सित के करीब टाइम बिताया और गया में आज मॉनिंग में हम थे तो इसारे टूर में जो आप अफ दा माइंड रिकॉल्स है मेरे जो चीज एक दम से तो इसारे जर्नी का ना राजगीर का सफारी है वो एकदम से माइंड में तुरंत सामने आता है और तो इसका शीशा है तो आपको ऐसा लगेगा बिलकुल आप अनिमल्स के साथ में हो यूशली का उपका वो चोटी खिड़की होती है तो वो तो बहुत नरुक अमेजिंग लगा और ग्लास ब्रीज ओविसली गोस विदाउट से लगभाग दो मीटर पहले सदनली ऐसा ल और ग्राजगीर सही है और ग्राजगीर में हम लोग विरायतन में रुके वो हमारा बहुत अच्छा एक्स्पिरियंस था शांत जगा और उसकी अपनी हिस्टरी विरायतन की गया में जब बोध गया पहुंचे तो मैंने यूट्यूब पेले दो वीडियो देखे थे बट न मंदिर गए सुजाता स्थूप बोलते है वो विजिट किया सुजाता टेंपल है वो भी विजिट किया तो एक दिन में जितना अच्छे से हम डे को मैक्सिमाइज कर सकते थे और इसमें काफी हद तक अपना मुकुद भाई ने भी help कर दी इंटम्स of seamless planning होती ना तूर कैसे ए मैंद कि this is similar to gajak लेकिन खाने से मालूम चला है similar ठीक है दूर से similar है लेकिन taste is a lot different, बहुत different है और बनते हो हमने तिलकूट देखा तो वो तो एक live experience था कि हमारे सामने बन रहा और महीं कारे है तो बड़ा च्छा experience था फिर उसी शॉप पे हमने अनर्सा काया मतला विदा तो बड़ा है कि तो मतलब आपको कम सखम यह लगा ना कि फोर डे ट्रिंट व वर्त कमिंग लगा लेकिन अट सेम टाइम मुझे लगा मेरे को एक दिन minimum और चाहिए तो मुझे पले प्लान करता समेना को और अच्छे से आपकर से अपकर चाहिए तो इसे मेरे को फाइव दे तो इसकार में ज्यादा नालेज नहीं है थोड़ा उनलोग को बालूम चलेगा कि टूर कैसे ब्लान कर सकते हैं बिलकुट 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 So nice to meet you again Same way, same way, my best wishes and I hope that you come back Bihar very soon तो बस अभी हमारा प्लान यह है कि हमने अभी तक लीटी चोखा नहीं खाया इस जरने में इस जरने में वहार माइंड में था जब वापे हम पटना लौट कर राएंगे ना तब खालेंगे तो उसको ध्यान रखते हैं हम फिर सही टाइम आगे अफ्टर्नून में इस समय हम बिहार म्यूजियम के बाहर खड़े हैं मेरे साथ मुकुंद भाई हैं बिहार टूरिजम से तो इनसे बात हुई तो इन्होंने का मैं आपको लंच के लिए जॉइन कर लेता हूं तो अभी हम म कि मुजियम विजिट कर रहें क्योंकि मुजियम विजिट करने मतलब हैं तीन घंटे का समय लगेगा और आज मैं इस चाम को पापिस जा रहा हूं अगली बार जब मैं पठ्ट याओंगा तो मुजियम विजिट करूँगा मुखुद मेरे सुना है कि एक तम सब कुछ एसा है कि देखकर वर्ल्ड क्लास टाइप एक्स्ट्रीमली रिच कल्चर ओव बिहार यहां पे दिखाया गया है दर्शाया गया है बहुत ही अच्छे तरीके से लिटी चोखा भी आ गया और साथ में आपका मतन चावल आ गया इसमें क्या मतन है? यह मैथली सबजी है जो मैंने अलक से मंगवाई अपने लिए मैं वैसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि चनदाल साथ मिलेगी मेरे को लग रहा था किवल लिटी रहेगी और चोखा रहेगी और यह दो किसम के इन्होंने चोखा दिया है बैंगन का और आलू का साथ में दल लिटी में सत्तू की स्टफिंग है साइज लिटी का कंपैरिजन में छोटा है यूपी में लास्ट नहीं मैंने खाया था तो उसका साइज बड़ा था हा और अगिया दो अग साथ अश्गा आ इसके अंदर की स्टफिंग का भी है जो कि सत्तू से तैयार की गई है सत्तू है और सत्तू के साथ साथ लोग ने बहुत अच्छा बनाया इसके अंदर जयरको खास स्वाद आर ऻ Canadian उसके साथ हरी मिर्च, लैसुन और सत्तू की स्टफिंग और अविस है धन्या गदर यह वह दिखाना चाहूंगा यह गार्लिक होल्सम पूरा का पूरा लशन का यह तो इस तरह की प्रप्रशन विहार के कौन से जोन में ज्यादा होती है यह चंपारन मीठ का एक डिश है और चंपारन से ही यह डिश ओरिजनेत हुआ है देखो चंपारन अच्छी है इसमें तो कोई शक नहीं लेकिन जो मज़ा मेरे को यह बैंगन चोखे गा रहा है वो तो नेक्स लेवल है बहुत खुबसूरत हुआ है अच्छा बनाया है तब इसमें दो चीज है मश्रूम और पनीर मटर तो हमको सामने से दिखी रहे है और यह क्या है बहुत सारी क्रीम बहुत श्री प्रप्रटेशन है आज से मैंने कभी भी कोई ऐसे डिश नहीं खाई इसमें पनीर और मश्रूम जॉइंट हो एक साथ हो और ग्रेवी बहुत जाता थिक है और क्रीम में पनीर और मश्रूम को पकाया गया है बहुत ज्यादा क्रीमी है अच्छा खासा क्रीम का लोड़िंगे समें गुद टेस्ट हुआ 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 है मुआ हुआ हुआ ग्रेवी इस जादा थी घरों हे बना जाता है तो इसका जो यह कंसेट है कि जो भी बतन फर्स्त और लंच रह जाता है घर में उसको यह लोग टेस्ट इंज्वाइ करने के लिए उसको फिर यूझ कर्ने के बाद में पटना साहिब ग अच्छा, तो थैंक्स पर जोइनिंगें इन, यह थैंक्यू फत्य की सांज करें वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फत्य समने अब दर्शन कर रहे हैं एह गुरु द्वारा तक्त श्री हरमंदर जी पत्ना साथ जब श्री गुरु नानक देव साथ जी महराज अदासी समय यहां आए तो यहां पर यह जो जगह है सालस राय जोरी की जगह थी उनका घर था उन्होंने श्री गुरु नानक देव साथ जी को बड़े सतकासे अपने घर में निवास दिया यहां कुछ को महीने रहे और यहां पर लोगों को अकालपुर के साथ अपने ग्यान के जरिये जोड़ते रहे निहाल करते रहे उसके बाद में श्री गुर्टेक बहादर साथ जी महाराज आए यानि कि गुरु नानक देव साथ जी नौमे जाम्मे में आए उस समय अपनी सुपत्री माता गुजर कौर जी को यहां पर छोड़कर के असम चले गए उसके बाद कुछ समय बाद यहां श्री गुरु गोविन सुन साथ जी बहुत जादे महानता है सिक संगत बहुत जादे इस जगा को पियार करती है और हम महां के बहुत्धि चाउच्छा से जथे बंढ़ बंढ़ यहां पर दर्शनौकर ना झाधा महाता है इतनी बातों के साथ मैं अपनी बात पर संकोच करता हूँ वहाई गुरु जी का इस समय हम लोग ना काफी ज्यादा लेट हो चुके है क्योंकि हमारी डेली की फ्लाइट है अगर मैं फंद्रा मिन्टी आदा खंटा पहले यहां पोन जाता तो मैं गुरुद्वारे के अंदर जागे दर्शन कर लेता इसलिए मैंने बार से माता टेक लिया है तो अब मैं यहा हार के सीरीज भी यही पर एंड हो रही है अब ही मैं आपको यही पर बाइबाय कर रहा हूं जल्दी आपसे दुबारा मुलाकात होगी थैंक्स पॉर टाइंग